अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं शहजाद और आप देख रहे हैं Sports Craze 123। तो नाज़रीन, बात करता चलूँ T20 World Cup के ऊपर। जैसा कि आप शायद देख रहे होंगे, T20 World Cup जो है अभी तक दो मैच हुए हैं, दोनों मैचों में अच्छी परफॉर्मेंस देख, देखने को नहीं मिली। बैटिंग जैसे 200 रन या टू वन एट्टी प्लस जो है रन हो सके, लेकिन बॉलिंग अच्छी देखने को मिली है कि जो भी टीमें खेल रही हैं बॉलिंग अटैक अच्छा कर रही हैं और रन जो है 110 या 115 से ऊपर जा ही नहीं, नहीं रहा दोनों मैचों में। तो मैच पर बात करने से पहले अगर आप नए हैं तो फ़ौरन से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो बात करता हूँ मैच के दूस-, दूसरे मैच पर। जैसा कि T20 World Cup का दूसरा मैच जो है वो Netherlands और यूनाइटेड अरब इमारात जो है उनके दरमियान खेला गया, जो कि यूनाइटेड ने मैं अपना टॉस विन करते हुए बैटिंग का फैसला किया। बैटिंग पर उन्होंने सिर्फ और सिर्फ बोर्ड पर 111 रन ही किए, 8 विकेटों के नुकसान पर 20 ओवर खेलकर। तो उन्होंने बैटिंग की, लेकिन ओपनिंग पे सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद वसीम जो हैं वो ही बैटिंग कर सके अच्छी। तो लेकिन उनकी भी स्ट्राइक रेट, स्ट्राइक रेट जो है उनकी बात कर लेते हैं 87.23 थी बस। वो उन्होंने 47 बॉलिंग खेली जिसमें उन्होंने 41 रन ही किए, सिर्फ 2 सिक्स लगाए और एक फोर लगाया। इतनी अच्छी स्ट्राइक रेट नहीं खेली, लेकिन उन्होंने जैसे वनडे में खेलते हैं बैटिंग करते हैं वैसी बैटिंग की। तो उसके बाद जो है काशिफ हैं दो और आ, आ, ज़फ़र, ज़फ़र हैं, बासित हमीद हैं। उसके बाद जो है कोई भी बैट्समैन जो अच्छी इनिंग नहीं खेल सका, सिर्फ 15-18 रन ही ऐसे बनाए। उसके बाद कोई 2-4 रन बनाकर आउट हो रहा है, कोई 5 बनाकर आउट हो रहा है, कोई 0, सिर्फ उनके रन ही थोड़ा सा टीम को काम आए, क्योंकि Netherlands ने जो है बैटिंग बहुत अच्छी की। फरीद क्लासन है, टीम है, वो बीक हैं, उन्होंने सब ने अच्छी बॉलिंग की। लीडी हैं, उन्होंने 3 ओवर में 19 रन देकर 3 विकेटें हासिल की। तो सब ने बहुत ही अच्छी बॉलिंग की, क्योंकि दोनों के दोनों मैचों में देखने को बॉलिंग अच्छी मिली। तो फील्डिंग और बॉलिंग अच्छी इन्होंने की, जिस पर जो है 115 तक भी रन नहीं पहुंचा दोनों टीमों में। तो उसके बाद जो है इनको 112 का जो है वो टारगेट दिया गया। तो दोबारा फिर यूनाइटेड अरब ने अपनी बॉलिंग शुरू की। बॉलिंग शुरू करते हुए विक्रम सिंह और मैक्स जो हैं वो अपने उन्होंने ओहदा संभाला, ओपनिंग का आकर उन्होंने बैटिंग शुरू की। मैक्स जो है उन्होंने 23 रन किए, विक्रम सिंह जो है उन्होंने 10 रन ही कर सके। उसके बाद जो भी बैट्समैन सबके सब नाकाम रहे, वो भी रन ना कर सके, लेकिन एंड पे जाकर थोड़ा थोड़ा रन किया उन्होंने बॉलरों बैट्समैनों ने, लेकिन फिर भी वैसा जो है बैटिंग नहीं दिखाई जैसे कि बैटिंग होनी चाहिए, क्योंकि ये न्यू टीमें आई हैं। न्यू टीमें आकर T20 World Cup directly Australia में खेल रही हैं, तो ऑस्ट्रेलिया में जो पिचेज हैं वो है तेज़। तो ये जो टीमें पहले खेलती हैं ये स्लो पिच पर कामयाब हैं, स्लो पिचों पर ये काफ़ी रन भी करते हैं, विकटें लेते हैं जो भी है, तो वहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाते हैं। लेकिन जो वहाँ पर फास्ट पिचेज़ हैं तो इनको जो है समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, कुछ मैच जो है खेलने पड़ेंगे फिर जाकर इनको समझ आएगी कि ये पिच जो है वो किस लेवल की है, कैसे इन पर बैटिंग करनी है। तो उसके बाद बॉलिंग पर जुनैद सदीक, उन्होंने बॉलिंग करवाई, चार ओवर में चौबीस रन देकर तीन विकटें हासिल की उन्होंने। तो हमीद हैं, का फजल हैं, अफजल, जहूर खान, वो ये सब ने अच्छी बॉलिंग की। तो ये उनको भी जो टारगेट जा वन हंड्रेड ट्वेल्व का जो टारगेट था वो नबीबी नीदरलैंड के लिए भी सॉरी बहुत ही मुश्किल बन गया था बनाने के लिए, क्योंकि वहाँ पर पिचेस तेज़ हैं, समझ नहीं आती बॉल की। तो वहाँ पर फास्ट बॉलर बहुत ज़्यादा कामयाब हैं, जिस पर नीदरलैंड जो है 112 का टारगेट जो है वो 20 ओवर की पाँचवीं बॉल पर जाकर उन्होंने पूरा किया है। तो इजीली नहीं ले सक ले सकते जैसा कि सब टीमें खेल रही हैं। तो वो तो पहले ऑस्ट्रेलिया में खेल चुकी हैं, उनको वहाँ की रूटीन का पता है। तो ये टीमें जो हैं वो ईजिली रन भी नहीं चेज़ कर सकी, दोनों के दोनों मैच जो हुए हैं तो ये रन भी उनके लिए बनाने के लिए बहुत मुश्किल कर दिया था, जिस पर जो बीसवें ओवर में एंड तक जो मैच चला गया सिर्फ 112 रन थे। तो इन्होंने भी सात विकटें गंवाई। तो मैं उसके बाद match of the man of the match जो है उनके जो लीडी हैं उन्होंने करार पाया, क्योंकि वो उन्होंने रन भी चौदह किए थे, लेकिन तीन ओवर में उन्होंने तीन विकटें भी हासिल की थी उन्नीस रन देकर, जिसमें मैन ऑफ the match वो लीडी जो करार पाए। तो मज़ीद मालूमाती वीडियो जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा इस चैनल पर। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक हमें अपनी खुसूसी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह पाक हम सब का हामी व नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।